हेलो बच्चों, पढ़ाई से प्रतियोगिता तक के कार्यक्रम में Mission Shikshan Samvad टीम आप सभी बच्चों का स्वागत करती है। बच्चों, नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा मॉडल पेपर थर्ड, इसमें आज हम पढ़ेंगे कि इसमें कौन-कौन से प्रश्न दिए हुए हैं, उन उत्तरों का हल हम इस वीडियो के माध्यम से आपको समझाएंगे। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं इसका कि निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर छांटिए। पहला इसका प्रश्न है कि समुद्र बहुत अधिक गहरा है, इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या है। अब इसमें बच्चों चार ऑप्शन दिए हुए हैं हमें और इसमें से एक हमारा उत्तर है। पहला इन्होंने उत्तर दिया है कि समुद्र बड़ा गहरा है, दूसरा है समंदर अधिकांश गहरा है, तीसरा इन्होंने उत्तर दिया है समुद्र बहुत गहरा है और चौथा जो उत्तर है इसका कि समुद्र की गहराई अधिक ज़्यादा है। अगर हम पहले उत्तर को देखते हैं कि समुद्र बड़ा गहरा है तो इसमें बड़ा लगा दिया गया है तो यह हमारा गलत है। दूसरे उत्तर को अगर हम देखते हैं बी वाले को कि समंदर अधिकांश गहरा है तो इसमें समंदर भी गलत लिखा हुआ है और अधिकांश इसमें लगा दिया गया है तो यह हमारा उत्तर नहीं होगा। अब तीसरा ऑप्शन है कि समुद्र बहुत गहरा है तो यह हमारा उत्तर है। अब अगर हम डी को देखते हैं कि समुद्र की गहराई अधिक ज़्यादा है तो यहाँ पर अधिक और ज़्यादा शब्द का प्रयोग हुआ है तो ये हमारा डी वाला भी ऑप्शन जो है वो गलत है। अब हमारा कौन सा बचा कि सी वाला जो ऑप्शन है कि समुद्र बहुत गहरा है तो ये हमारा बिल्कुल सही है। चलिए इसका दूसरा प्रश्न देखते हैं कि सजीव शब्द का विलोम शब्द क्या होगा। अब विलोम शब्द तो आप जानते ही हैं कि उल्टे शब्दों को कहते हैं, है ना। तो सजीव का पहले हम अर्थ देख लेते हैं कि पुनः जीवित जीवन देना, पुनः जीवन देना किसी को भी, है ना। अब इसके चार उत्तर दिए हुए हैं। पहला है निर्जीव, दूसरा है अजीव, तीसरा है परजीव और डी जो उत्तर है इसमें से कि इनमें से कोई नहीं। अब हम अगर निर्जीव का मानी देखते हैं तो निर्जीव का अर्थ है मरा हुआ, यानी कि जीवन शक्ति से रहित, जिसमें जिंदगी ही ना हो। अजीव का अर्थ क्या है कि जड़, जीव रहित या जड़ पदार्थ। और परजीव का अर्थ क्या होता है बच्चों कि दूसरे जीवों को आहार बनाकर जीवित रहने वाला पौधा या प्राणी जो दूसरे जीवों को मारकर खाता है, है ना। अब हमारा प्रश्न क्या है कि सजीव का विलोम अर्थ क्या होगा। तो सजीव का विलोम अर्थ, जबकि सजीव का अर्थ क्या है कि जीवन देना, है ना। तो और निर्जीव का अर्थ है मरा हुआ। तो हमारा जो उत्तर है वो ए उत्तर है कि सजीव का उल्टा क्या होता है, निर्जीव हो, होगा। अब इसका तीसरा प्रश्न देखते हैं कि घमंड शब्द है।
इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं कि क्या विदेशी शब्द है ये, तत्सम शब्द है, तद्भव शब्द है या देशी शब्द है। तो ए जो ऑप्शन है इसका कि विदेशी, विदेशी आप जानते हैं कि विदेशी किसे कहते हैं, जो दूसरी भाषाओं से हिंदी भाषा में जो शब्द आ गए हैं उन्हें विदेशी शब्द कहते हैं। तो घमंड जो है विदेशी शब्द नहीं है, तो ये हमारा कट गया। अब देखते हैं तत्सम शब्द। अब तत्सम शब्द का अर्थ आप जानते हैं कि जो हमारी संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में जो शब्द आए हैं वो उनको ज्यों के त्यों बिना किसी परिवर्तन के प्रयोग में लाया जा रहा है, है ना। और तीसरा जो है तद्भव, तद्भव का अर्थ है कि उससे उत्पन्न हुआ, यानी कि संस्कृत भाषा से जैसे शब्द आए हैं उनमें परिवर्तन करके उनको लाया गया है। जैसे नींबू का निम्बक, तो निम्बक में कुछ परिवर्तन कर दिया गया है और उसे नींबू बना दिया गया है। अब देशी शब्द आप जानते हैं कि देशी शब्द किसे कहते हैं कि ऐसी भाषाओं या बोली या क्षेत्रीय भाषा बोलियों से हमारी जो शब्द हिंदी भाषा में आए हैं तो उन्हें देशी शब्द कहते हैं। जैसे झंझट है, डिबिया है, तो ये ऐसे शब्द हैं जो देशी बोले जाते हैं। तो घमंड जो है ना विदेशी शब्द है, ना तद्भव शब्द है, ना देशी शब्द है, बल्कि कैसा शब्द है, तत्सम शब्द है। तो हमारा उत्तर कौन सा सही हुआ, बी वाला जो है हमारा उत्तर बिल्कुल सही है। अब इसका चौथा प्रश्न देखते हैं कि निम्न में से कौन सा शब्द वन का पर्यायवाची नहीं है। अब पर्यायवाची नहीं है, है ना, नहीं पे ध्यान दीजिए। अब इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कानन, विपिन, जंगल और नदनु। तो ए ऑप्शन, बी ऑप्शन और सी ऑप्शन का अगर हम अर्थ निकालते हैं तो इसका बड़ा व घना जंगल निकलता है, उपवन, बाग, जंगल निकलता है और जंगल का तो है ही जंगल। तो अब इसमें से कौन सा हमारा ऑप्शन बचा, डी वाला ऑप्शन बचा कि नदनू जो है वो इसका पर्यायवाची नहीं है। और ये जो ए बी सी जो है वो वन के पर्यायवाची शब्द है। अब इसका पांचवा प्रश्न हम देखते हैं कि पांचवा प्रश्न हमसे क्या पूछा गया है कि परोपकारी शब्द का विपरीतार्थक शब्द होगा। अब परोपकारी का अर्थ क्या होता है कि किसी पे उपकार करने वाला। इसके चार ऑप्शन दिए हुए हैं कि पहला है उपकारी, दूसरा है स्वार्थी और तीसरा है क्षमा प्रार्थी और चौथा है दुर्जन। अब ये जो पहले का उपकारी का अगर हम शब्द देखते हैं तो सहायक या प्रेरक, तो दूसरे का अर्थ देखते हैं स्वार्थी का तो खुदगर्ज होता है, और तीसरे का अगर हम अर्थ निकालते हैं तो क्षमा प्रार्थी यानी कि जो क्षमा की प्रार्थना करने वाला, जो क्षमा याचना कर। और चौथे का अगर हम निकालते हैं दुर्जन यानी कि दुष्ट व्यक्ति से निकलता है।
तो यहाँ पर जो है ऊपर पूछा गया है कि परोपकारी शब्द का विपरीतार्थक यानी कि उल्टा शब्द है ना, विलोम शब्द कौन सा हुआ? स्वार्थी। परोपकारी यानी कि उपकार करने वाला और स्वार्थी यानी कि खुदगर्ज। तो हमारा बी वाला ऑप्शन जो है वो इसका उत्तर है और ये बिल्कुल सही है। अब इसका छठा प्रश्न देखते हैं कि बच्चों इसमें कुछ युग्म दिए हुए हैं, उनके जो है अर्थ, अर्थ हमें के हिसाब से जो है उसका हमें एक ये उत्तर जो है वो हमें सही निकालना है। दिए गए युग्मों के उचित अर्थ के लिए सही विकल्प का चयन करना है, है ना। तो पहला युग्म जो है वो अनिल और अनल का है। तो अनिल और अनल का यदि हम अर्थ देखते हैं तो अनिल का अर्थ होता है हवा और अनल का अर्थ होता है आग। अब हम इनमें उत्तर देखते हैं तो पहला उत्तर है हवा और आग, दूसरा है आग और हवा, तीसरा है जल और आग, और डी वाला ऑप्शन है हमारा आग और जल। तो ये जो डी वाला ऑप्शन है ये बिल्कुल गलत है, आग और जल। सी वाला ऑप्शन है जल और आग, ये भी गलत है, और बी वाला ऑप्शन है आग और हवा, ये वाला भी हमारा गलत है। अब हमारा ऑप्शन क्या बचा? ए बचा, यानी कि हवा और आग। तो हम अगर उसका युग्म का उत्तर अर्थ निकालते हैं तो उसका भी तो यही अर्थ निकल रहा है, हवा और आग। तो हमारा इससे मैच कौन सा कर रहा है? ए वाला ऑप्शन जो है वो हवा और आग से मैच कर रहा है, तो हमारा यही वाला उत्तर सही है। चलिए अब हम इसका, इस युग्म का दूसरा देखते हैं। इस, इस ये प्रश्न सात है, इसमें है अधम और अधर्म। अगर हम अधम का अर्थ निकालते हैं तो अधम का अर्थ होता है कि नीच, और अधर्म का अर्थ निकालते हैं तो पाप यानी कि धर्म के विरुद्ध किया गया कार्य। अब इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, जय और पराजय। ए ऑप्शन है कि जय और पराजय। जय का मतलब होता है कि विजय या सफलता पाना, है ना, और पराजय का अर्थ होता है हासी, हार या शिकस्त। अब पराजय और जय ये फिर वही दे दिया गया है। और तीसरा जो ऑप्शन सी वाला जो ऑप्शन उन्होंने दिया है तो नीच और पाप, और डी वाला जो ऑप्शन है पाप और नीच। जबकि हम देखते हैं कि अधम का मतलब होता है नीच और धर्म का अर्थ होता है कि धर्म के विरुद्ध कार्य करना यानी कि पाप करना। तो हमारा सी वाला जो ऑप्शन है बच्चों वो बिल्कुल सही है कि नीच और पाप। इसका आठवां प्रश्न देखते हैं हम कि यश शब्द संज्ञा शब्द से बना विशेषण है। यश शब्द जो है वो संज्ञा शब्द से बना विशेषण है। इसके चार ऑप्शन है यशस्सा, यशस्वी, यशत्व और यशी।
अब पहले हम इनके अर्थ देख लेते हैं। ए वाले का अर्थ है कि यशस से बना है, जिसका अर्थ होता है शोहरत, और यशस्वी जो है वो कीर्तिमान, इसका अर्थ क्या है कि कीर्तिमान। और डी वाला जो ऑप्शन है यशी, तो ये भी यशस्वी से ही बना है। हमारा ए वाला ऑप्शन बिल्कुल गलत है, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल गलत है और डी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल गलत है। तो हमारा कौन सा उत्तर है कि बी, यानी कि यशस्वी। तो क्या हुआ कि कीर्तिमान। यश जो है वो संज्ञा शब्द से बना विशेषण है, क्या हुआ उसका यशस्वी, है ना। इसका नौवां प्रश्न अगर हम देखते हैं कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं। पहला उन्होंने ऑप्शन दिया है एक, दूसरा है दो, तीसरा है छः और चौथा है सात। तो ए वाला बिल्कुल गलत है कि एक भेद नहीं होता, बी वाला गलत है कि दो भेद नहीं होते, <clears throat> डी वाला गलत है कि सात भेद नहीं होते, बल्कि सी वाला जो ऑप्शन है वो हमारा बिल्कुल सही है कि सर्वनाम के छः भेद होते हैं। चलिए हम बता देते हैं आपको कि कौन-कौन से होते हैं। नंबर एक है पुरुषवाचक सर्वनाम, नंबर दो है निश्चयवाचक सर्वनाम, नंबर तीन है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, नंबर चार है संबंधवाचक सर्वनाम, नंबर पाँच है प्रश्नवाचक सर्वनाम और नंबर छः है निजवाचक सर्वनाम। हम इसका जो है आपको इसका विस्तार पूर्वक बाद में बताएंगे। अब हम इसका दसवां प्रश्न देखते हैं बच्चों कि दसवां प्रश्न क्या है। मैं कल वहाँ गया, वाक्य में क्रिया विशेषण है। देखिए वाक्य को फिर से पढ़िए कि मैं कल वहाँ गया, वहाँ गया जगह का नाम नहीं है, लेकिन जगह की तरफ संकेत किया गया है कि वहाँ गया था। अब क्रिया विशेषण जो होता है कि इस क्रिया विशेषण में जो है स्थान का जिक्र किया गया है, तो ये क्या हुआ, स्थानवाचक क्रिया विशेषण हुआ। जो <clears throat> बच्चों जो अविकारी शब्द किसी क्रिया के होने के स्थान का बोध कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं, स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे यहाँ, वहाँ। तो वाक्य में क्या दिया हुआ है कि मैं वहाँ, मैं कल वहाँ गया। तो क्या है कि यहाँ पर जो है वो किसका बोध हो रहा है हमें वाक्य में, स्थान, वहाँ जो शब्द है तो किसका बोध करा रहा है हमें, स्थान का बोध करा रहा है। तो यहाँ पर ये स्थानवाचक क्रिया विशेषण हुआ, यानी कि हमारा जो उत्तर है वो ए वाला भी नहीं है, मैं ये गलत है, बी सी वाला भी गलत है कि कल, और डी वाला भी गलत है कि गया, ये भी गलत है हमारा। बल्कि क्या हमारा बी वाला जो ऑप्शन है उत्तर में वो बिल्कुल हमारा सही है कि वहाँ।
बच्चों, ये था प्रश्न। चलिए अब हम उत्तर इन, ये जो हमने आपको अभी उत्तर इसके समझाए, इसकी व्याख्या सहित आपको हमने इसके उत्तर बताए। चलिए अब अनुच्छेद पढ़ते हैं हम। एक अनुच्छेद दिया हुआ है इस मॉडल पेपर में, उस अनुच्छेद को हम देख लेते हैं। बच्चों, अनुच्छेद पहले हम इसको ध्यान से पढ़ेंगे। अनुच्छेद है, सच्चे वीर अपने प्रेम के जोर से लोगों को सदा के लिए बांध देते हैं। इसमें वीरता का वर्णन किया गया है कि वीरता की अभिव्यक्ति कई प्रकार से, लड़ने मरने से, तोप तलवार के सामने बलिदान करने से, तो कभी जीवन के गूढ़ तत्व और सत्य की तलाश में बुद्ध जैसे राजा विरक्त होकर वीर हो जाते हैं, है ना। तो ये जो वीरता होती है ये ऐसे ही नहीं मिलती है, ये तो अपना अंदर का इंसान का गुण होता है कि कभी लड़ने मरने से मिलती है, कभी तलवार के सामने बलिदान करने से मिलती है और बुद्ध जैसे विरक्त जीवन जीने से मिलती है। तो वीरता का एक प्रकार की, ये वीरता क्या हो गई, वीरता एक प्रकार की अंतः प्रेरणा है। जब कभी उसका विकास हुआ तभी एक रौनक, एक रंग, एक बहार संसार में छा गई। वीरता हमेशा निराली और नई होती है। वीरों को बनाने के कारखाने नहीं होते, वे तो देवदार के वृक्ष की भांति जीवन रूपी वन में स्वयं पैदा हो जाते हैं, है ना। वीरता क्या है कि अंत प्रेरणा है और वीरों को बनाने के कारखाने नहीं होते। ये इनकी तुलना जो की गई है देवदार के वृक्ष से की गई है। देवदार के वृक्ष की भांति जीवन रूपी वन में स्वयं पैदा होते हैं और बिना किसी के पानी दिए, बिना किसी के दूध पिलाए बढ़ते हैं। जीवन के केंद्र में निवास करो और सत्य की चट्टान पर दृढ़ता से खड़े हो जाओ। बाहर की सतह छोड़कर जीवन जीवन के अंदर की तहों में पहुंचो, तब नए रंग खिलेंगे। यही वीरता का संदेश है। तो ये संदेश जो है वीरता का दिया हुआ है कि वीर पुरुष जो होते हैं वो स्वयं ही बनते हैं। हम इसके प्रश्न देख लेते हैं कि पहला प्रश्न है इसका, वीरता कैसी प्रेरणा है। तो चार ऑप्शन इसमें भी दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है अंतः प्रेरणा, दूसरा है बाह्य प्रेरणा, तीसरा है फलित और चौथा है उपरोक्त सभी। तो अभी हमने देखा कि जब हम अनुच्छेद पढ़ रहे थे तो हमारे सामने आया था कि वीरता जो है वो अंतः प्रेरणा है। तो ए वाला ऑप्शन जो है वो हमारा बच्चों सही है और यही हमारा उत्तर है। दूसरा इसका प्रश्न देखते हैं कि क्या पूछा गया है उसमें कि देवदार वृक्ष से किसकी तुलना की गई है।
चार ऑप्शन इसमें भी दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है खाने पीने की, दूसरा है वीरों की, तीसरा है मनुष्य की, चौथा है वीरता की। अब डी वाला ऑप्शन है वो भी गलत है कि वीरता की गलत, सी वाला ऑप्शन है कि मनुष्य की, वो भी गलत, और ए वाला ऑप्शन है खाने पीने की, तो वो भी गलत है हमारा। अब हमारा कौन सा ऑप्शन बचता है कि बी वाला हमारा ऑप्शन बचा कि किसकी तुलना की गई है, देवदार के वृक्ष से वीरों की, तो ये हमारा उत्तर हुआ। तीसरा इसका प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा रूप वीरता का नहीं है। इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, क्रोध, दूसरा है युद्ध, तीसरा है त्याग और चौथा है दान। अगर हम बी, सी और डी ऑप्शन को देखते हैं तो ये वीरता में पाए जाते हैं, युद्ध करने की क्षमता होती है, त्याग की भावना होती है और दान करने की भी उनमें भावना होती है। अब जो ए वाला ऑप्शन है हमारा क्रोध, वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि वीरता में जो है क्रोध नहीं होता, क्योंकि वीर पुरुष जो है वो क्रोध नहीं करते हैं। तो ए वाला ऑप्शन हमारा उत्तर है इसका और सही है कि क्रोध। अब हम इसका चौथा प्रश्न देखते हैं कि वीरता का एक लक-, विशेष लक्षण है। अब विशेष लक्षण क्या हुआ? पहला दिया हुआ है नयापन, दूसरा है नकल, तीसरा है हास्य और चौथा है करुणा। अगर हम बी, सी और डी को देखते हैं, क्योंकि वीरता का लक्षण नकल करना भी नहीं होता है, वीरता का लक्षण किसी का हास्य, किसी का हँसी उड़ाना भी नहीं होता है, वीरता का लक्षण करुणा भी नहीं होता है। अब वीरता का लक्षण क्या है? अब हमारा ए ऑप्शन बचा जो हमारा सही है कि उसमें जो वीरता में जो है कि नयापन होता है, नयापन, ठीक है, तो यही हमारा ए वाला उत्तर है। अब इसका पांचवा प्रश्न देखते हैं कि वीरता का संदेश क्या है। अब अभी हमने ये अनुच्छेद पढ़ा तो इसमें संदेश दिया हुआ है वीरता का। चलिए इनके उत्तर देख लेते हैं हम। ए वाला उत्तर उन्होंने दिया हुआ है कि ये संकल्प की किसी भी हालत में युद्ध जीतना है। बी ऑप्शन है कि बुद्धि जैसे राजा की भांति, बुद्ध जैसे राजा की भांति विरक्त होना। जैसे बुद्ध ने अपना जीवन जो है जंगलों में गुजारा, क्या इससे जो है वीरता मिलती है? सी वाला ऑप्शन है कि उद्देश्य के लिए सच्चाई पर चट्टान की तरह अटल रहना, और डी वाला ऑप्शन है कि हमेशा नया और निराला रहना। अगर हम ए ऑप्शन को देखते हैं कि ये संकल्प की किसी भी हालत में युद्ध जीतना, ये गलत है। बी जो है कि बुद्ध जैसे राजा की भांति विरक्त होना, ये गलत है। डी वाला ऑप्शन है कि हमेशा नया और निराला रहना, ये गलत है। अब हमारा सी ऑप्शन बचा कि उद्देश्य के लिए सच्चाई पर चट्टान की तरह अटल रहना, तो ये हमारा इसका उत्तर है।
तो बच्चे, ये था एक अनुच्छेद और दस प्रश्न जो इस मॉडल पेपर में दिए गए और आपने इस वीडियो के माध्यम से उनका विस्तारित रूप व्याख्या सहित सुना और देखा। बच्चों, अगर आप इस वीडियो को बार बार देखेंगे तो आपको जो है परीक्षा में बहुत कामयाबी हासिल होगी। आप सभी इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद।